Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आएगा और साथ ही क्या उसका इंपैक्ट रहेगा forex currency pairs के ऊपर या फिर कमोडिटीज़ के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 13 July 2023 यानी कि थर्सडे को कौन सा डाटा आ रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है कमोडिटीज़ से रिलेटेड भी और डॉलर इंडेक्स से रिलेटेड भी। तो बने रहिए वीडियो के साथ एंड तक, क्योंकि जो डाटा आ रहा है थर्सडे को वो इतना बढ़िया डाटा आ रहा है कि आप पूरा दिन उसमें बिजी रहेंगे और जो कमोडिटीज़ हैं वो भी पूरा दिन बिजी रहेंगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आज भी आपने देखा होगा कि आज जो डाटा आया था, मैंने उसका भी आपको टेलीग्राम चैनल पर हमारे उसका मैंने आपको अपडेशन दे दिया था। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक कीजिए और जल्दी से हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपने आप को ज्वाइन कर लीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट। तो फ्रेंड्स, आज भी जो डाटा आया है, छः बजे जो डाटा आया है, आपने देखा ही होगा कि DXY पर उसका कितना बड़ा असर पड़ा है छः बजे, और अभी तक उसका इम्पैक्ट चल रहा है। और अगर आपने ट्रेड लिया होगा तो आपने बहुत अच्छा प्रॉफिट भी अर्न किया होगा, क्योंकि आज DXY में जो डाटा आना था, जो कि यहाँ पर CPI का डाटा आना था, तो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है EURUSD के ऊपर भी, और साथ ही DXY के ऊपर तो पड़ा ही है, बाकी और भी चीज़ों के ऊपर जैसे कि क्रूड ऑयल के ऊपर भी पड़ा है और बाकी सभी के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ा है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डे कौन सा डाटा आ रहा है। तो जो सबसे पहला डाटा यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर सबसे पहला डाटा 11:30 AM पर आ रहा है और उसका इम्पैक्ट पड़ेगा GBP USD के ऊपर, क्योंकि GDP का डाटा आ रहा है ग्रेट ब्रिटेन का। तो ब्रिटेन का GDP का डाटा आ रहा है और उसकी वजह से GBP USD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। 0.2 ये पिछली बार था और इस बार ये ज़ीरो, यहाँ पर माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर होने की उम्मीद है, यानी कि घटने की उम्मीद है। तो अगर ये और ज़्यादा घटता है इससे भी तो GBP USD नीचे की ओर को मूव कर सकता है, और अगर यहाँ पर ये 0.2 से ऊपर आता है तो GBP USD भी ऊपर की ओर को जा सकता है। ये है पहला डाटा। सेकंड जो डाटा आ रहा है वो 11:30 पर ही आ रहा है और उसका इम्पैक्ट भी GBP USD के ऊपर ही पड़ेगा। और जो डाटा आ रहा है वो है इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का। तो यहाँ पर क्योंकि दो दो डाटा एक साथ आ रहे हैं तो मूव आपको अच्छा खासा यहाँ पर देखने को मिल सकता है। दोनों ही इंपॉर्टेंट डाटा होते हैं, तो इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए। इसके अलावा जो थर्ड डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है 12:15 पर, 12:15 PM पर आ रहा है और उसका इम्पैक्ट पड़ेगा EURUSD के ऊपर, क्योंकि जो डाटा आ रहा है वो फ्रेंच CPI का डाटा आ रहा है। ये क्योंकि फ्रांस जो है वो यूरोपियन कंट्रीज में आता है, तो इसलिए फ्रेंच CPI का डाटा है उसका इंपैक्ट पड़ेगा EURUSD के ऊपर। माइनस ज़ीरो पॉइंट वन ये पिछली बार था और 0.2 ये रहने की उम्मीद है, यानी कि बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ता है तो EURUSD भी ऊपर की ओर को मूव करेगा। अगर ये ज़ीरो माइनस ज़ीरो पॉइंट वन से कम आता है तो EURUSD भी नीचे की ओर को गिरेगा। जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है, फोर्थ डाटा, वो आ रहा है 1:30 पीएम पर, और ये डाटा नहीं है एक्चुअली ये मंथली रिपोर्ट है और आईईए की मंथली रिपोर्ट है। आपको पता ही होगा कि ये काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट डालती है क्रूड ऑयल के ऊपर और साथ ही नेचुरल गैस के ऊपर भी, क्योंकि यहाँ पर आईईए की जो ये मंथली रिपोर्ट है ये बताती है कि नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल की फ्यूचर की जो डिमांड है शॉर्ट टर्म में वो कितनी रहने वाली है और सप्लाई किस हिसाब से चल रही है और शॉर्ट टर्म में कितनी सप्लाई उसकी बढ़ सकती है या कितनी डिमांड भी उसकी बढ़ सकती है। तो जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं यानी कि क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस, इनके बारे में ये पूरा रिपोर्ट होती है और ये अगर पॉजिटिव आती है तो क्रूड ऑयल साथ ही USOIL और नेचुरल गैस और XNGUSD में आपको अच्छे मूव देखने को मिल सकते हैं। अगर ये नेगेटिव आती है तो इन सभी में आपको नेगेटिव मूव भी देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं आपको और डाटा बताऊं, अगर आपने हमारा एक्सनेस का forex trading अकाउंट अभी भी ओपन नहीं करा है तो जल्दी से एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और सबसे ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए और जल्दी से अपना forex trading अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। मैं पर्सनली भी इसे यूज़ करता हूं और मेरा एक्सपीरियंस एक्सनेस के साथ बहुत बढ़िया रहा है। मनी ऐड करना बहुत ही ईजी है, मनी विड्रॉ करना भी बहुत ईजी है और एक्सनेस पर अकाउंट ओपन करना भी बहुत ज़रूरी है। मैंने आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर आई बटन है, उसमें मैंने वीडियोस बनाई हुई है कि कैसे आप step by step account open कर सकते हैं, कैसे मनी ऐड कर सकते हैं, विड्रॉ कैसे कर सकते हैं। और अगर आपको जानकारी चाहिए कि पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज वगैरह क्या होते हैं, तो उनकी वीडियोज़ भी आपको आई बटन में मिल जाएगी। तो जल्दी से अपना forex trading अकाउंट ओपन कर लीजिए। और एक्सनेस पर और भी सबसे बढ़िया बात यह है कि यहाँ पर वो खुद एनालिसिस करते हैं अपने जो रिपोर्ट्स होती हैं उनकी, और जिस भी आप पर्टिकुलर forex currency pairs में या फिर कमोडिटी में आप ट्रेड लेते हैं तो उनका अपना भी एनालिसिस होता है, जिसमें कि आपको पता लग जाता है कि मूव इस टाइम किस तरफ को चल रहा है और क्या हमारे नेक्स्ट टारगेट रह सकते हैं। और साथ ही वो अपडेशन भी देते रहते हैं कि आपको क्या यहाँ पर वर्ल्ड वाइड न्यूज़ चल रही हैं और कौन सा डाटा आ रहा है, तो उनके बारे में भी वो अपडेशन देते रहते हैं। तो जल्दी से अपना अकाउंट और एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट डाटा कौन सा आ रहा है। यहाँ पे फिफ्थ जो डाटा आ रहा है वो आ रहा है टू थर्टी पर, टू थर्टी पी एम पर, और ये इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। तो टू थर्टी पर जो डाटा आ रहा है वो उसका इम्पैक्ट भी EURUSD के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो यहाँ पर यूरोप की इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का डाटा है ये, तो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का डाटा आएगा तो 2:30 पर आपको यहाँ पर मूव देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो है 4:30 पर, और 4:30 पर भी आपको जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया आईईए की मंथली रिपोर्ट ये यूनाइटेड स्टेट्स की होती है। यहाँ पर ओपेक कंट्रीज जो हैं, ओपेक कंट्रीज की अपनी रिपोर्ट है वो मंथली रिपोर्ट, उसके बारे में वो बताएंगे। तो ओपेक की जो मंथली रिपोर्ट है उसका इम्पैक्ट क्रूड ऑयल के ऊपर सबसे ज़्यादा पड़ता है। तो क्रूड ऑयल के ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए 4:30 पर, क्योंकि ओपेक की जो मंथली रिपोर्ट होती है इसमें वो बताते हैं कि कितना वो प्रोडक्शन कट कर सकते हैं, या फिर वो प्रोडक्शन कट जितना ऑलरेडी उन्होंने करा हुआ था डिसाइड पहले से उतना ही रखना है और फ्यूचर में कितनी डिमांड बढ़ेगी क्रूड ऑयल की और कितनी वो प्रोडक्शन करेंगे क्रूड ऑयल की। तो सप्लाई और डिमांड के ऊपर ये पूरा यहाँ पर डाटा अपना पूरी रिपोर्ट देते हैं, तो उसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए और उसके उसका इम्पैक्ट जो है वो क्रूड ऑयल पर ज़रूर पड़ता है। तो 4:30 पर आप इसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए। इसके अलावा जो नेक्स्ट डाटा आ रहा है वो आ रहा है 6 पीएम पर और वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स का यहाँ पर इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डाटा है। और आपने देखा ही होगा अगर आप मेरी वीडियोस पहले से देखते हैं और अगर आप फॉलो करते हैं जो भी डाटा आता है उसके अकॉर्डिंग चार्ट्स को फॉलो करते हैं तो इनिशियल जॉबलेस क्लेम का जो डाटा आता है वो DXY के ऊपर बहुत ही बढ़िया इंपैक्ट डालता है। तो इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स पिछली बार ये 248 के थे और 249 के होने की उम्मीद है, मींस बढ़ने की उम्मीद है। मींस जॉबलेस जो लोग हैं वो क्लेम जो लेते हैं गवर्नमेंट से अपने जॉबलेस होने का यूनाइटेड स्टेट्स में, उनकी संख्या यहाँ पर बढ़ने की उम्मीद है। अगर ये बढ़ती है तो DXY गिरेगा क्योंकि जॉबलेस लोगों की संख्या बढ़ रही है, तो DXY नीचे की ओर को गिरेगा। लेकिन DXY में अगर आपको लगता है कि स्प्रेड थोड़ा सा ज़्यादा है, अगर आप नहीं जानते कि स्प्रेड क्या होते हैं तो यहाँ पर आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएंगी, उसकी स्प्रेड के बारे में पूरा बताया हुआ है। अगर आपको लगता है कि DXY में स्प्रेड थोड़ा ज़्यादा है तो आप EURUSD में भी ट्रेड ले सकते हैं, GBP USD में भी ट्रेड ले सकते हैं। बिल्कुल अपोजिट मूव होता है, अगर DXY नीचे को जाएगा तो EURUSD और GBP USD ऊपर की ओर को जाते हैं और अगर DXY ऊपर की ओर को जाता है तो EURUSD और GBP USD नीचे की ओर को मूव करते हैं और इनमें स्प्रेड भी कम होता है। तो आप अपोजिट साइड को EURUSD और GBP USD में ट्रेड ले सकते हैं। साथ ही छः बजे यही एक डाटा नहीं आ रहा है, छः बजे दूसरा डाटा भी आ रहा है, वो भी यूनाइटेड स्टेट्स का ही आ रहा है और प्रोड्यूसर्स प्राइस इंडेक्स यानी कि PPI का डाटा है जो कि इंपॉर्टेंट डाटा माना जाता है। 0.3 ये पिछली बार था और ये 0.2 होने की उम्मीद है, घटने की उम्मीद है ये भी। तो अगर ये भी घटता है तो DXY नीचे की ओर को गिरेगा, अगर ये ज़्यादा आता है तो DXY ऊपर की ओर को जाएगा। तो यहाँ पर ये डाटा आ रहा है और इसके अलावा जो नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है नेचुरल गैस के लिए और वो है नेचुरल गैस की स्टोरेज का डाटा। और ये डाटा जो आना है वो आना है 8 पीएम पर इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग। तो 8 बजे नेचुरल गैस की स्टोरेज का डाटा आना है और ये पिछली बार था 72 बिलियन क्यूबिक और इस बार ये 57 बिलियन क्यूबिक होने की उम्मीद है। तो अगर ये इससे भी कम आता है, 72 बिलियन क्यूबिक से कम आता है और 57 बिलियन क्यूबिक से भी कम आता है, तो इसका मतलब है कि डिमांड बढ़ी हुई है, तभी स्टोरेज में कम रह गया नेचुरल गैस, ठीक है। तो इसलिए उसकी वजह से यहाँ पर जो नेचुरल गैस है और साथ ही XNGUSD है वो और साथ ही नेचुरल गैस जो है वो ऊपर की ओर को मूव कर सकते हैं अगर ये इससे भी कम आता है तब। लेकिन अगर ये 72 बिलियन क्यूबिक से भी ज़्यादा आता है, इसका मतलब है कि नेचुरल गैस जो स्टोरेज में है वो यूँ ही ऐसे की ऐसी ही पड़ी हुई है, डिमांड बहुत कम है। तो जब डिमांड कम होती है तो जब हमें इंडिकेशन मिलती है कि डिमांड कम है तो उसकी वजह से XNGUSD भी नीचे की ओर को जाता है और नेचुरल गैस भी नीचे की ओर को मूव करता है। तो इसके ऊपर भी आप ज़रूर नज़र रखिए आठ बजे और टेलीग्राम चैनल पर हम आपको अपडेशन दे देंगे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कर दीजिए और चैनल को अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.